हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ka bazar पर। दोस्तों, RCF और nfl दोनों काउंटर्स सुस्त होते हुए देखने को मिल रहे हैं। क्या ये टाइम है एवरेज करने का और स्टॉक्स बाय करने का या फिर सेलिंग की राय बनाने का? आगे की क्या रणनीति होनी चाहिए इन दोनों स्टॉक्स में, आपको इस वीडियो में सारी जानकारी जानने को मिलेगी। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके जरूर जाएगा। दोस्तों चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप देख सकते हैं लास्ट पाँच दिनों में RCF का काउंटर पाँच परसेंट से ज़्यादा गिर चुका है, nfl आठ परसेंट से ज़्यादा गिर चुका है। लेकिन अगर अपन मार्केट की बात करें तो आज मार्केट ने लगभग लोअर लेवल से 105 पॉइंट्स की रिकवरी आती हुई देखने को मिली है। मार्केट रिकवर कर रहा है, मार्केट अठारह हज़ार के बेहद करीब आ गया है, लेकिन फिर भी दोस्तों RCF और nfl दोनों शेयर्स जो है आपको अंडर परफॉर्म होते हुए देखने को मिल रहे हैं। वहीं निफ्टी के फ्यूचर्स जो है वो अभी करंटली प्रीमियम पर ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहे हैं। आज की वॉल्यूम की बात करें तो ढाई मिलियन की वॉल्यूम RCF पर, दो मिलियन की वॉल्यूम आपको nfl पर आती हुई देखने को मिली और दोनों काउंटर में एक एक परसेंट की आपको गिरावट होती हुई देखने को मिली है। वहीं अगर अपन RCF की बात करें तो करंटली 24% जो है आपको काउंटर जो है वो नीचे मिलता हुआ देखने को मिल रहा है फ्रॉम इट्स 52 वीक हाई। काफ़ी ज़्यादा कट आपको इसमें आता हुआ देखने को मिला है। प्लस आपने सुना होगा बजट में जो सब्सिडरीज है, मतलब सरकार ने जो सब्सिडी अनाउंस करती है फर्टिलाइजर सेक्टर को, वो काफ़ी कम होती हुई देखने को मिली है। तो ये भी एक मेजर कारण है इनके अंदर फॉल का। वहीं करंटली अगर अपन देखें तो RCF 15% गिरा एक महीने में एंड निफ्टी 1%। तो आप कह सकते हैं कि काउंटर अंडर परफॉर्मेंस का शिकार होता हुआ देखने को मिला है। वहीं कंपनी की अगर अपन पेट्रोस्की स्कोर की बात करें तो कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत अच्छे हैं। आपने अभी देखा होगा कंपनी के रिजल्ट्स आए RCF के, उस रिजल्ट्स काफ़ी बेहतर थे, लेकिन फिर भी दोस्तों करंटली स्टॉक गिर रहा है। तो आप कह सकते हैं केवल और केवल सेंटिमेंट्स का यहाँ पर असर पड़ता हुआ देखने को मिल रहा है। डिलीवरी की बात करें तो डिलीवरी में लगभग दोस्तों 3% की गिरावट आती हुई देखने को मिली है। वीकली बेसिस में अगर अपन देखें जो डिलीवरी ऑलमोस्ट इक्कीस इक्कीस परसेंट हुआ करती थी वो घटकर लगभग उन्नीस बीस इस परसेंट के आसपास, अट्ठारह परसेंट के आसपास आती हुई देखने को मिल रही है। रिटर्न्स की बात करें तो आप देख सकते हैं ये स्टॉक ने हमेशा पॉजिटिव रिटर्न्स दिए हैं, लेकिन ये जो एक महीना रहा है स्टॉक के लिए काफ़ी बुरा रहता हुआ देखने को मिला है। वहीं करंटली अगर अपन देखें स्टॉक की मार्केट कैपिटलाइजेशन तो 6,098 करोड़ की कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और आप देख सकते हैं दीपक फर्टिलाइजर्स, GSFC, nfl ये सारे काउंटर्स आज गिरते हुए देखने को मिले। वहीं अगर अपन nfl की बात करें तो साढ़े तीस परसेंट का फॉल, थर्टी पॉइंट थ्री परसेंट का फॉल आपको nfl के काउंटर में आता हुआ देखने को मिल रहा है फ्रॉम इट्स 52 वीक हाई। आपने देखा होगा कि स्टॉक ने तेजी करी थी, अड़तीस रुपये का लेवल था स्टॉक का 52 वीक लो, एंड उसके बाद जो तेजी करी स्टॉक ने 92 रुपीज़ का हाई शेयर ने लगाया। जी हाँ, 92 रुपीज़ का, अगर मैं आपको एग्जैक्ट 82 रुपीज़ माफ करेगा, 82 रुपीज़ का स्टॉक ने हाई लगाया, तो ऑलमोस्ट स्टॉक आपको डबल होता हुआ देखने को मिल गया है from its 52 week lows. And अगर अपन इसकी बात करें तो निफ्टी ने एक परसेंट की गिरावट करी है, लेकिन लास्ट वन मंथ में 22.06 परसेंट की आपको फॉल आता हुआ देखने को मिला इस काउंटर में। वहीं आज की अगर हम बात करें तो शुरुआत में तेज़ी अच्छी खुलता है, अच्छी तेज़ी पर है, लेकिन फिर धीरे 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 स्टॉक गिरता हुआ देखने को मिलता है। डिलीवरी की बात करें तो यहाँ पर चौंकाने वाले डिलीवरी नंबर्स है। आप देख सकते हैं यस्टरडे, यानी ये बात होगी दोस्तों वेंसडे की, वेंसडे को स्टॉक में 34 यानी 3.4 मिलियन की वॉल्यूम आई है और उस पर लगभग 8 लाख की डिलीवरी आती हुई देखने को मिली है। और आई थिंक सो लोग खरीदारी क्यों कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों स्टॉक एक्सट्रीमली ओवरसोल्ड जोन में भी ट्रेड कर रहा है। अगर आपने कैलकुलेट करा होगा, जब जब ये शेयर दोस्तों आपको फिफ्टी रुपीज़ के करीब यानी, यानी सिक्सटी रुपीज़ के नीचे मिलता हुआ देखने को मिलता है, तो ज़रूर दोस्तों बाइंग इसमें ज़्यादा बनती हुई देखने को मिलती है। क्योंकि दोस्तों एक तो छोटा ये शेयर है, पचास साठ रुपये का एक अंदर ये शेयर आ जाता है। एंड डेफिनेटली बहुत सारे लोगों का मिड, मिड, मिड टर्म स्पेस जो है, ये जो मिड कैप स्पेस है, उसमें इंटरेस्ट रहता है। इसलिए दोस्तों अभी डिलीवरी परसेंटेज अच्छा आता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड अगर आप टारगेट्स की बात करें तो मेरी यही सलाह है दोस्तों, RCF के स्टॉक में आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। nfl के स्टॉक में मुझे ये, मेरी यही सलाह है कि बाइंग तभी आप करें जब शेयर सिक्सटी टू रुपीज़ के ऊपर निकल जाए। एक बार अगर स्टॉक सिक्सटी टू रुपीज़ के ऊपर निकल जाएगा तो एक ट्रिगर बन सकता है और ये ट्रिगर स्टॉक को लगभग सेवेंटी तक लेकर जा सकता है। RCF के शेयर में मेरी यही सलाह है कि अभी करंट वैल्यू पर आप बाय कर सकते हैं। ये राय इसलिए मैं दे रहा हूँ कि दोस्तों कंपनी के जो रिजल्ट्स आए वो डेफिनेटली फिनोमिनल आते हुए देखने को मिले और जिस हिसाब से कंपनी की ग्रोथ है डेफिनेटली दोस्तों यहाँ से ट्वेंटी परसेंट तक की अपसाइड आई थिंक सो आपको आसानी से RCF और nfl दोनों स्टॉक्स में आती हुई देखने को मिल सकती है। दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.